नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ कक्षा नौ के विद्यार्थियों के लिए टर्म टू का हिंदी आ का SYLLABUS। देख लेते हैं दोस्तों क्या आने वाला है आपके टर्म टू में। तो पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग एक व पूरक पाठ्य पुस्तक कृतिका भाग एक में गद्य खंड से आने वाले हैं। क्षितिज से निर्धारित पाठों के आधार पर विषय वस्तु का ज्ञान बोध, अभिव्यक्ति आदि पर चार प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि दो दो नंबर के होंगे और इस तरह से आठ नंबर आपका गद्य खंड से आएगा। और काव्य खंड से आपके तीन प्रश्न आएंगे जो कि दो दो नंबर के होंगे। इस तरह से छः नंबर का आपका काव्य खंड आएगा। और कृतिका पर दो प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि आपके तीन तीन नंबर के होंगे। इस तरह से वो छः नंबर का होगा और टोटल बीस नंबर आपके कृतिका भाग एक से और क्षितिज भाग एक से आएंगे। सेकंड है दोस्तों लेखन यानी कि ग्रामर। ग्रामर से दोस्तों आपके आएंगे तर्क संगत विचार प्रकट करने की क्षमता को परखने के लिए संकेत बिंदुओं पर आधारित समसामयिक एवं व्यवहारिक जीवन से जुड़े हुए विषयों में किन्हीं तीन विषयों में से किसी एक पर आपको निबंध लिखना होगा और ये निबंध आपका डेढ़ सौ शब्दों का होगा और ये आपका पाँच मार्क्स का आएगा। इसके अलावा औपचारिक तथा अनौपचारिक विषयों में किसी एक पर आपको पत्र लिखना होगा और ये आपका पाँच मार्क्स का आएगा। चालीस शब्दों में आपको संवाद लेखन लिखना होगा जो आपका पाँच मार्क्स का आएगा और विकल्प के साथ आपको एक सौ बीस शब्दों में लघु कथा का लेखन करना होगा जो आपका पाँच मार्क्स का आएगा। इस तरह से दोस्तों आपका बीस नंबर का ये सेशन हो जाता है। तो अब रहता है आपका आंतरिक मूल्यांकन, जिसके अंदर आपको अपनी पोर्टफोलियो फाइल या फिर आपका जो प्रोजेक्ट वर्क होता है जो क्लास में कराया जाएगा वो आपका दस नंबर का होगा। इस तरह से टोटल पचास नंबर आप लोगों के डिवाइड किए गए हैं। अब देख लेते हैं कि बुक में कौन-कौन सी कहानियों को आपने पढ़ना है, कौन-कौन सी कविताओं को आपने पढ़ना है। तो सत्र दो में आ जाते हैं जो कि आपका डिस्क्रिप्टिव होने वाला है। इससे पहले आपका पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप हुआ था, लेकिन अब ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। तो गद्य खंड में क्षितिज भाग एक से आएगा सांवले सपनों की याद जाबिर हुसैन।
इनके राइटर हैं। दूसरा प्रेमचंद्र के फटे जूते और इनके राइटर हैं हरिशंकर परसाई। काव्यखंड से आपका आएगा कैदी और कोकिला, माखनलाल चतुर्वेदी जी की ये कविता है। और सेकंड है बच्चे काम पर जा रहे हैं, इसको लिखा है राजेश जोशी जी ने। कृति का भाग एक से आएगा मेरे संग की औरतें, मृदुला गर्ग। दूसरा रीढ़ की हड्डी, जगदीश चंद्र माथुर साहब ने लिखा है। और तीसरा माटी वाली, जिसको विद्यासागर नौटियाल ने लिखा है। व्याकरण एवं रचनात्मक लेखन जो कि आपका 20 नंबर का है, इसके अंदर आपको अनुच्छेद लेखन आने वाला है 150 शब्दों में, पत्र लेखन आने वाला है 120 शब्दों में, संवाद लेखन 40 शब्दों में और लघु कथा लेखन 120 शब्दों में। तो दोस्तों ये आपका टर्म सेकंड हिंदी नाइन्थ का हिंदी आ का सिलेबस है। आशा करती हूँ आप सभी इसी के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई को जारी रखेंगे और अच्छे मार्क्स टर्म सेकंड में लेकर आएंगे। इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे मिलती रहें। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।